हेलो व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे French Borrowings कुछ वर्ड्स के बारे में और क्या-क्या इन्फ्लुएंस रहा French language का हमारे English language के ऊपर। तो आइए बात करते हैं। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि English जो है एक Germanic language है and took origin from the Indo European family. और आप लोग शायद यदि पढ़े होंगे English language के बारे में डिटेल्स में तो आपको पता होगा कि ये जो है Indo European family of language से बिलोंग करता है। English is considered a borrowing language, इसको एक बोरोइंग लैंग्वेज के तरफ भी जो है तौर पर भी जाना जाता है। French borrowed words brought to country during the eleventh century by Norman conquest. यहाँ थोड़ा समझते हैं ये Norman Conquest का क्या तात्पर्य है यहाँ पर। तो शायद यदि आपने, आ, हिस्ट्री of English language पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि जो है कि 450 से लेकर 1066 तक जो है ये Old English period रहा था, रहा था कि नहीं। और जो है ये 1066 के बाद Norman Conquest आया था, यानी ये इलेवेंथ सेंचुरी है ना जी। तो इलेवेंथ सेंचुरी से ही जो है यानी कह सकते हैं कि English language पर किसका इन्फ्लुएंस दिख रहा है, French language का, समझ रहे हैं ना। और डिटेल्स में यदि बात करें कि जो है ये क्या था वास्तव में, क्या इसका प्रभाव था, कैसा था, तो the most immediate consequence of the Norman domination in Britain is to be seen in the wide use of French language in many sphere of life. आप आज भी देखोगे यदि तो French language से बहुत सारे ऐसे वर्ड्स हैं जो कि English में यूज़ किए जाते हैं। जैसे आप मान लीजिए कोर्ट से जुड़े हुए वर्ड देख लें आप, लॉ हो, लॉयर हो, कोर्ट हो, ये सब सारा वर्ड जो है ना French वर्ड ही है। अबाउट 300 ईयर्स एगो, और आप सभी जानते हैं कि इलेवेंथ सेंचुरी से लगभग जो है, आ, 1066 से लेकर या फिर आप यदि साढ़े ग्यारह भी मान सकते हैं तो साढ़े ग्यारह से 1500 यानी लगभग 300 साल तक जो है, आ, ये कायम रहा था जो Norman Conquest था, है ना। आपको नहीं ध्यान में है तो मैं एक बार बता दूं कि ये 1066 से जो है लेकर आपका 1500 तक ये Middle English period चला था। इसी को तो Norman Conquest कहा जाता है ना। वास्तव में ये 1066 से शुरू भी नहीं हुआ था, ये जो शुरू हुआ था आपका जो है 1150 के आसपास शुरू हुआ था, ठीक है। तो चलिए आगे बात करते हैं कि about 300 years French was the official language of administration. अब स्वाभाविक है नॉर्मन्स लोग का शासन चल रहा था तो ये एडमिनिस्ट्रेशन की जो भाषा होगी वो कौन सी होगी, यही रही होगी, French ही रही होगी। तो it was also the everyday language of many nobles, और राजा के, के लोग जो आदमी हुआ करते थे वो लोग भी French language ही बोलते थे। Of many town peoples in south, बहुत सारे हिस्सों में। New words coming from French could not be adopted simultaneously, यानी ऐसे ही अडॉप्ट नहीं कर लिया गया डायरेक्टली, यानी पहले इसको यूज़ किया गया, By the, all the speakers of English. They were first used in some varieties of the language and in the speech of the upper class. यानी शुरुआती दौर में जो है इसको अपर क्लास के लैंग्वेज में इसको ऑब्जर्व किया जा सकता था, यानी सिर्फ पहले जो है राजा महाराजा लोग जो हुआ करते थे इसको बोला करते थे। तो मैं आपको बता दूं ये अभी हम ओरिजिनल जो कंटेक्स्ट है उस पर नहीं बात कर रहे हैं, अभी हम बैकग्राउंड की बात कर रहे हैं कि कैसे कैसे ये जो है ये शुरुआत कैसे हुई, कैसे हमारे English language में French लैंग्वेज का आना हुआ, कैसे फ्रेंच वर्ड्स नए बोरोड कैसे हुए। तो मैं शुरू से एक बार मैं फिर से समअप करना चाहूँगा कि 1066 के बाद जो Norman Conquest शुरू हुआ तो उस दौरान नॉर्मंडी जो है शासन करने यहाँ आए, इंग्लैंड आए, और वे लोग साथ लाए अपने क्या French लैंग्वेज साथ लाए। और French लैंग्वेज तभी से जो है कह सकते हैं कि French लैंग्वेज कुछ दिनों तक यानी लगभग 300 सालों तक जो है एक एडमिनिस्ट्रेटिव यानी ऑफिशियल लैंग्वेज रही थी इंग्लैंड की। इस कारण से जो है इसका काफ़ी ज़्यादा डोमिनेशन, काफ़ी ज़्यादा बोलबाला देखने को मिलता है अंग्रेजी भाषा में। तो आइए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आगे क्या हुआ कि after the Norman Conquest we find the church, the courts of law, the arts of war, trade with the continent and the pastimes of the aristocracy becoming Norman French intermingling. यानी ये क्या हुए आपस में घुल मिल गए। कुछ वर्ड्स यहाँ पर एग्जाम्पल में लिए गए हैं, जैसे बैटल हो गए, कोर्ट हो गए, काउंटेस हो गए, ट्रीजर हो गए, चैरिटी वर डेराइव फ्रॉम French. यानी ये सारे वर्ड्स जो डेराइव किए गए वो किस लैंग्वेज से थे, ये सारे French लैंग्वेज से ही थे। The French influence on the English language was general, यानी काफ़ी ये सामान्य था उसका प्रभाव होना, and wide spreading during the Middle English period. और ये सबसे ज़्यादा जो हावी रहा था ना ये Middle English period के दौरान ही रहा था। The seventeen century is significant, यानी जो खास करके सत्रहवीं शताब्दी जो है ये काफ़ी ये काफ़ी महत्वपूर्ण है in the history of French loans as period in matters of literature and social communication. यदि साहित्य के तौर पर देखा जाए या फिर हम जो है यदि एक भाषा के तौर पर देखें तो यानी इस सेंचुरी में सेवनटीन सेंचुरी में काफ़ी ज़्यादा प्रभाव इसका French लैंग्वेज का English लैंग्वेज पर देखने को मिला था। कुछ और वर्ड्स की बात कर लें, जैसे ड्रैगन हो गया, स्टॉकेड हो गया, बैलेट हो गया, बर्लेस्क हो गया, tableau, chagrin, soup are the representative of seventeen century borrowings from French. ये सारे वर्ड्स जो थे सेवनटीन सेंचुरी में भी अडॉप्ट किए गए। The loan words of the eighteen century, ये रुका नहीं, ये सिलसिला चलता ही रहा और एटीन सेंचुरी में भी कुछ और वर्ड्स जैसे कि guillotine, regime, picnic, police, coup etcetera in the eighteen century, ये सब सारे एटीन सेंचुरी में अडॉप्ट किए गए। Food and cooking continue to engage French loans, for examples जैसे कि casserole, croquet, ragout, liquor. Also do literature, music and art, for example जैसे क्रिटिक हो गया, बेल्स लेटर्स हो गया।
Precis, brochure. The nineteen century is a rich country in borrowing French words. ये नाइनटीन सेंचुरी में भी जारी रहा था। जैसे these include the usual military terms, कुछ मिलिट्री टर्म्स थे, those relating to art and letters, textiles and furnitures. For example जैसे barrage, communique, renaissance, restaurant, matinee, menu, chauffeur, elite etcetera. Thus we see that, ऐसे हम लोग देखते हैं कि words were used to denote things, food, military term, government, art and other. यानी हर क्षेत्र में इस भाषा का जो है, इस भाषा से शब्द को अडॉप्ट किया गया था। There are word combinations between which can see the difference between colloquial native words and more formal Roman Romance terms. For example, forgive and pardon, reply answer, order smell, ये सब सारा जो है ये वर्ड्स देखने को मिल रहा था। The influence of French borrowing on the English language. अब बात करते हैं इसके प्रभाव की। The most important influence uh, the, uh, the, of the French language had on the English language was the introduction of too many French words. यानी बहुत पहला प्रभाव तो ये दिखा कि बहुत सारे French words जो थे बोरो कर लिए गए English language में, into English. It should be mention that, यह बात भी कही जानी चाहिए that one of the characteristics of Old English was to enlarge its vocabulary. यानी Old English हमेशा से चाहती थी कि इसकी वोकेबुलरी किसी तरीके से डेवलप हो, जो कि शायद Middle English में संभव हो पाया था। Chiefly by using prefixes, suffixes, खास करके जो है प्रीफिक्स सफिक्स का यूज़ करके, and combining native elements into self interpreting compounds. More than ten thousand French words, मैं आपको यह भी बताने ही वाला था कि लगभग दस हज़ार से भी ज़्यादा French वर्ड्स जो हैं found their way into English and about three quarters of these words are still used. और इनमें से जो है तीन चौथाई वर्ड्स अभी भी यूज़ किए जाते हैं, है ना। Quite a lot of the words of French origin used in English sit alongside native English ones. मतलब क्या, नेटिव के अलावे कुछ वर्ड्स अभी भी, जैसे कि मैंने कहा कि लगभग तीन चौथाई भाग जो है दस हज़ार से ज़्यादा वर्ड्स का अभी भी यूज़ में है। And in some cases there are words of Latin origin with similar meanings. और कुछ कुछ ऐसे भी वर्ड्स हैं जो कि लैटिन और French में दोनों सेम हैं। For example a king from ये Old English काइनिंग से बनाया गया है, can be kingly और रॉयल फ्रॉम French रॉयल, यानी उच्चारण एक जैसा, दिखने में एक जैसा और मीनिंग भी एक जैसा। The pronunciation of English change to some extent under the influence of French as did the spelling. चूँकि spelling में थोड़ा सा डिफरेंस था, इस कारण से क्या हुआ कि इसके pronunciation में भी बदलाव आया। English grammar did take on a few French structures, यानी English ग्रामर में कुछ French स्ट्रक्चर्स का भी शामिल होना हुआ, such as putting in adjectives after nouns, जैसे कि एडजेक्टिव का प्रयोग कभी-कभी नाउन के बाद भी किया जाने लगा, जैसे कि for example secretary general, secretary general में नाउन जो है जनरल है और ये सेक्रेटरी जो है नाउन है, तो एडजेक्टिव जनरल है उसका प्रयोग यहाँ पर किया गया है। इन कंक्लूजन, यानी कंक्लूड करें इसको तो I would like to say though the number of French loans in the modern period is relatively minor, हालांकि ये बहुत ही कम है in comparison to middle English, यानी क्या मॉडर्न English में उतना ज़्यादा वर्ड तो नहीं जितना कि Middle English में अडॉप्ट किया गया था, सारा तो नहीं अभी तक। The contribution is most important, लेकिन कंट्रीब्यूशन जो है इसका अच्छा खासा रहा, योगदान इसका बहुत ही अच्छा है। Today there is no doubt or disputable grounds to argue that the loans did nothing but enrich the English language, यानी इस पर कोई संदेह नहीं है कि इन सारे लोन वर्ड्स ने English को एक समृद्ध भाषा बनाया। समिंग अप, लास्ट में ये कहना चाहेंगे कि I want to say that in my opinion each language should borrow words from another language, यानी मेरा ये मानना है पर्सनली कि जो है कि हर लैंग्वेज को दूसरे लैंग्वेज से वर्ड्स बोरो करने चाहिए फॉर इट्स इनरिचमेंट, ताकि इसकी समृद्धि और ज़्यादा विकसित भाषा बने। Thus, we ex- examined the ways of borrowing French words and their influence on English. Also, we have seen the difference ways, uh, different ways of different types of borrowings. यानी किस तरीके से अलग-अलग लैंग्वेज में जो है क्या-क्या तरीके से जो है वर्ड बोरो किए जा सकते हैं, तो मैंने इस बात पर भी चर्चा की। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई। तो वीडियो यदि पसंद आई तो आप वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स से शेयर करें एंड प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे इन्फॉर्मेटिव एंड ज़रूर कमेंट में बताएं आपको कैसी वीडियो चाहिए, तो हम आपको जल्द ही प्रोवाइड कराने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।